Hello and welcome everyone, welcome to agriculture Adda247। मेरा नाम है कृष्णा राजपूत और आज हम लोग पढ़ेंगे अगला टॉपिक, यानी कि अगला टॉपिक क्या, वही टॉपिक कंटिन्यू पढ़ेंगे, ठीक है। अभी थोड़ा पार्ट बाकी है उसका ख़त्म कर लेंगे, फिर इसके बाद नेक्स्ट टॉपिक पे शिफ्ट करेंगे। तब तक के लिए आप लोग क्या करो, सेशन को लाइक कर दो, शेयर शेयर कर दो और चैनल जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, ठीक है। आज पंद्रहवीं क्लास है शायद इसकी, शायद नहीं पंद्रहवीं क्लास है, चौदह क्लासेस हो चुकी हैं। तो जिन लोगों ने अभी तक पिछली क्लासेस को नहीं देखा है, कुछ लोग ज़्यादा उसमें आ गए हों तो वो क्लास देख लें, ठीक है। ये आपके एग्ज़ाम के लिए बहुत हेल्पफुल है, ठीक है। हाँ, जो नए स्टूडेंट हैं वो जान लें, ये क्लास एवरी ट्यूसडे, थर्सडे और सैटरडे को चलती है सुबह नौ बजे। इसकी जो टाइमिंग है वो ना टाइमिंग याद रखेंगे। ये आपको मिलेगी हफ्ते में तीन दिन मिलेगी ये क्लास देखने को, ट्यूसडे, थर्सडे और सैटरडे। वैसे भी एक दिन कब चला जाता होगा, एक दिन का गैप कब हो जाता होगा आपको खुद नहीं पता चला होगा, चलता होगा, चलता है नहीं चलता है, है ना। बाकी तुम लोग टेंशन न लो, एग्जाम की तैयारी करो बस, तैयारी अच्छी होनी चाहिए, ठीक है। एग्जाम अपने आप अच्छा जाता है। और भैया नोट्स जो है आपको एग्रीकल्चर बाई कृष्णा सर के नाम से कम्युनिटी होगी एप्लीकेशन पे, ऐप पे, उसको ज्वाइन करो, ठीक है। हाँ, उसको फॉलो करो, वहाँ पर आपको इस क्लास के नोट्स भी मिलेंगे, इस क्लास के नोट्स भी हम देते हैं, ठीक है। हम्म हम्म नरोत्तम कह रहे हैं हम ही नए स्टूडेंट हैं, अच्छा वेरी गुड, बहुत बढ़िया, ठीक है। तो अगर आप क्लास देखना स्टार्ट करते हो तो ये क्लास पूरी देखा करो, एक बार में ख़त्म करो। अगर आप रिकॉर्डेड देखते हो तब भी एक बार में क्लास देखो, हो सके जितना तो आप लोग लाइव ही क्लास लिया करो, क्योंकि अगर कोई डाउट होगा तो उसको हम सॉल्व यहीं पे कर देंगे। अगर आप रिकॉर्डेड देखोगे तो डाउट सॉल्व कौन करेगा, ठीक है। कमेंट में उतना ज़्यादा वो नहीं आता, फील नहीं आता, जब आप आपको समझ में भी नहीं आएगा, ठीक है। कोई चीज़ है अगर आपने पूछी तो क्या पता हम एक वर्ड में उसे ख़त्म कर दें, हमें क्या पता कि आपको ये पता है या नहीं पता है। बात समझ में आ रही है? तो अगर आप लाइव क्लास में लोगे तो हम समझ जाएँगे कि आप कहना क्या चाहते हो, या आपकी बात अगर नहीं समझे तो दोबारा भी हम पूछ सकते हैं आपसे कि भैया फिर से कहो, हमारे आपकी बात समझ में नहीं आई है। बात समझ में आ रही है? हाँ, ए जी टी ए का आ जाएगा यार, इतनी काहे टेंशन ले रहे हो, है ना, आ जाएगा, परेशान मत हो, ठीक है। हाँ, बाकी नोट्स आ, मिलते हैं इसके पीडीएफ फॉर्म में हम आ, देंगे आपको, और आ, बाकी तो सबको पता ही है क्या क्या बताते हैं हम इसमें, ठीक है। बस इतना काफ़ी है। नहीं कहा गुरुजी यही चलता रहेगा क्या आधा घंटे। <laughs> फटाफट से सेशन को शेयर कर दो, मैं भी कर देता हूँ, आप भी कर दो, ठीक है। हाँ, एग्रीकल्चर विद विनय, अच्छा भैया प्रूफ कर देंगे यार, क्या बात कर रहे हो, हैं? ऐसी कोई बड़ी बात थोड़ी हमारे लिए कोई चीज़ प्रूफ करना। हम्म, लेकिन तुम ये मत सोचना, जैसे कभी-कभी क्या है कि मैं बता दूं तुम्हें, अक्सर स्टूडेंट कोई क्वेश्चन पूछते हैं, मान लो टीचर को ना आए, ठीक, तो ना आए और हो सकता है, ठीक है, मान लो इन केस, ये तो ठीक है मैं बता दूंगा, आ, मान लो ना आए तो पता क्या है स्टूडेंट कहते हैं, देखा फंसा दिया ना, सारी अकड़ धरी रह गई <laughs> उसमें मत आ जाना, ठीक है, हाँ तुम्हारी बातों में ये मुझे लग रहा है, ठीक। इसके बाद हम लोगों ने देखो क्या क्या पढ़ लिया है। देखो पहली बात तो हम इसमें आपको लास्ट में जैसे कि हमने बताया भी था कि ये जो tillage है ये किसके बेसिस पे है, कंडीशन स्पेसिफिक है या रीजन स्पेसिफिक है, ड्राई लैंड एग्रीकल्चर या ड्राई लैंड एरियाज में कितनी tillage करते हैं, ये हम आपको पहले भी बता चुके हैं, एग्रीगेट का साइज वगैरह। तो आ, हमने आपको प्राइमरी tillage क्या होता है ये बता दिया है, प्राइमरी tillage, ठीक। इसमें आपको डीप प्लोइंग बताई है मैंने, याद करो डीप प्लोइंग क्या होती है, डीप प्लोइंग क्या होती है। इसके अलावा सब सॉइलिंग बता चुके हैं, यस और नो, सब सॉइलिंग, ये दो पार्ट हो, हो चुके हैं। तीसरा था ईयर राउंड tillage, याद है आप लोगों को, ईयर और round tillage, year round tillage है तो डैश करके ईयर राउंड tillage में लिख लो, बाकी तो हम आपको करवा ही चुके हैं। ये ईयर राउंड tillage में लिख लो क्या है, the tillage operation carried out, the tillage operation, the tillage operation, operation carried out throughout the year, carried out throughout the year, throughout the year is called year round tillage, is called year round tillage. देखो आ, मैं आपको बता दूं ईयर राउंड tillage क्या है। जैसे कि हम ऑफ सीजन में जो tillage करते हैं या हम पूरी साल जो tillage करते हैं उसमें देखो हम आपको ऐसे समझाते हैं, हमने किसी क्रॉप को हार्वेस्ट किया, हार्वेस्ट करने के बाद देखा होगा सॉइल में मॉइस्चर बना रहता है क्रॉप को जब हम हार्वेस्ट करते हैं, ठीक है, हाँ ठीक है मैं बता दूंगा इसको, ठीक है, हो सकता है मैंने गलत बता दिया हो, अगर सही होगा तो मैं उसे सही कर दूंगा, ठीक है, अगर गलत होगा तो मैं बता दूंगा कि मैंने गलत बता दिया है, उसको सही कर लो, don't worry, इतना टेंशन मत लिया करो, ठीक है, हाँ इतनी टेंशन मत लिया करो, इतना क्या ही मतलब बता देंगे, अगर मतलब गलत हो गया होगा कोई बात नहीं है, क्या पता मैंने गलत पढ़ लिया हो, ठीक है, तो ऐसा भी तो हो सकता है। तो ईयर राउंड tillage, जैसे मैंने किसी क्रॉप को हार्वेस्ट किया, हार्वेस्ट करने के बाद क्या होता है, सॉइल में मॉइस्चर बच जाता है, सॉइल में मॉइस्चर जो है वो छूट जाता है, तो उस मॉइस्चर को यूटिलाइज करने के लिए या स्टोर करने के लिए हम क्या कर देते हैं, इसमें प्लोइंग कर देते हैं, खाली प्लोइंग कर देंगे। इससे क्या होगा, सॉइल जो है लूज हो जाएगी और जब रेनफॉल होगी तो ये लूज सॉइल में मैक्सिमम वाटर एंटर कर जाएगा। जब मैक्सिमम वाटर एंटर कर जाएगा तो बहुत लंबे समय तक रिटेन रहेगा सॉइल में और आगे आने वाली क्रॉप्स के लिए हेल्प करेगा मॉइस्चर ये। तो ये है, तो ईयर राउंड tillage जो है वो किसके अंतर्गत आती है, प्राइमरी tillage के अंतर्गत आती है। सिंपल है। और प्राइमरी tillage क्या है ये हम आपको बता चुके हैं। हम्म, ठीक है, और फटाफट से सेशन को लाइक भी कर दो आप लोग। हम्म, ओके ओके, तो देखिए इसके बाद हम बताएँगे आपको ऑब्जेक्टिव ऑफ प्राइमरी tillage. क्या ऑब्जेक्टिव होते हैं, तो हेडिंग डाल लो, objective of, objective of primary tillage. देखो प्राइमरी tillage करने के हमारे ऑब्जेक्टिव क्या होते हैं dry land and irrigated condition में, ठीक है। ऑब्जेक्टिव ऑफ प्राइमरी tillage, और लिख लो, पहला लिख लो to reduce soil strength, soil strength को कम करना, to reduce soil strength, to reduce soil strength, to rearrange, next to rearrange soil aggregate, soil aggregate, soil aggregate क्या है ये हम बता चुके हैं। सॉइल एग्रीगेट को क्या करना, अरेंज करना, to cover plant, plant materials, ये क्या हो गया, to cover plant materials, plant materials and bury and buries buries and bury weed, weeds. Soil में मिक्स करना वीड को, ये भी तो है, सॉइल में क्या करना, मिक्स करना, जिससे क्या है प्रॉब्लम कम हो जाए वीड की, ठीक है। हाँ, सॉइल में मिक्स करोगे तो प्रॉब्लम कम हो जाएगी। ओके, इसके बाद to kill the insect and pest, fourth number is to kill the, to kill the insect and pest. अब एक बात बताओ आप लोग, हमने जैसे कि आपको बताया था, याद करो हमने आपको बताया था सब डीप प्लोइंग, डीप प्लोइंग बताया था। डीप प्लोइंग लगभग हम कितनी सेंटीमीटर गहराई में करते हैं, तो 25 से 30 सेंटीमीटर, याद है।
इतनी गहराई में करते हैं, हम सॉइल को ओपन कर देते हैं, हार्ड पैन को ब्रेक कर देते हैं। जिससे देखो क्या होता है, जितने भी सॉइल के नीचे वीड के प्लांट पार्ट हैं, है ना, प्रोपोगेटिंग पार्ट हैं, वो सॉइल के बाहर आ जाते हैं, तो जितने भी वीड हैं वो खत्म हो जाते हैं और मिक्स कर देते हैं। ऐसे समझ सकते हो। दूसरा ऐसे समझ सकते हो, जैसे इंसेक्ट पेस्ट के एग जो हैं वो भी सॉइल के अंदर होते हैं, ठीक है, वो भी क्या है सॉइल सरफेस के बाहर आ जाते हैं। और मेनली ये समर सीजन में की जाती है, और समर सीजन में क्या होती है, तेज धूप होती है, तेज धूप होती है, जिसकी वजह से जितने भी वीड हैं वो सारे, जितने भी इंसेक्ट पेस्ट हैं, वीड हैं, ये सारे खत्म हो जाते हैं। तो ये ये सारे समझ में आ गए। एग्रीगेट को रीअरेंज करना, सॉइल स्ट्रेंथ को जो कंपैक्ट है सॉइल उसको क्या करना, लूज करना। हाँ, बात समझ में आ रही है? हम्म, क्लियर है बात? ठीक है, तो ये है, तो ये ऑब्जेक्टिव है हमारे प्राइमरी tillage के। और डीप प्लोइंग क्यों करते हैं और सब सॉइलिंग क्यों करते हैं, ये बात अब आपको पता होगी। सब सॉइलिंग, सब सॉइलिंग क्यों करते हैं, डीप प्लोइंग क्यों करते हैं, सब सॉइलिंग है क्या, चिजल प्लाऊ क्या है, चिजल प्लाऊ का काम क्या है, ठीक है, ये सभी चीजें आपको पता होंगी। यस और नो? और इनको हमने एक कॉन्सेप्ट से भी जोड़ा है, जैसे हमने एक वर्ड यूज किया था क्ले पेन या हार्ड पेन। क्ले पेन कब कहेंगे, जब क्ले का वो क्ले के द्वारा हार्ड लेयर बनी हो, ठीक है। तो क्ले पेन या हार्ड पेन क्या होता है ये हम आपको समझा चुके थे, और हार्ड पेन को ब्रेक करने का हमारा मेन पर्पस क्या है ये भी हम आपको बता चुके थे, आई थिंक क्लियर। हाँ, तो अगर आपने पढ़ा होगा तो आपको पता होगा, है ना, गुड। इसी तरह पढ़ना है, देखो कोई भी टॉपिक जब पढ़ो तो उसे समझ के पढ़ो, ठीक है, उसका उसको वो क्या कहना चाह रहा है ये समझो। बात समझ में आ रही है? हाँ, तो ऐसे अगर रट्टा लगाओगे, सिर्फ रटोगे तो फिर चीजें समझ में नहीं आएंगी। क्लियर? हाँ, इसके बाद लिख लो नेक्स्ट पॉइंट, इसी में लिखना है, नेक्स्ट प्राइमरी tillage में ही लिखना है, ऑब्जेक्टिव हो गए। नेक्स्ट ऐसे बुलेट बना के लिख लिया करो, ऐसे point, the implement used for primary tillage, the implement used for primary tillage are called, primary tillage are called called as primary tillage implement, primary tillage implement, implements. तो देखो प्राइमरी tillage इंप्लीमेंट्स क्या होते हैं, सिंपल सी बात है, ऐसे tillage इंप्लीमेंट जो प्राइमरी tillage में यूज होते हैं। सिंपल सी बात है, ये तो बहुत इजी है, इसे तो आप वैसे ही समझ सकते थे, लिखाने की जरूरत नहीं थी, बट कोई बात नहीं है। आ, देखो हमें सबको लेके चलना है, चाहे वो वीक स्टूडेंट हो, चाहे बहुत ज़्यादा ज्ञाता हो, ठीक है। तो अब भाई ज्ञाता जो है वो वो तो पढ़ लेंगे, ज्ञाता का मतलब समझ रहे हैं ऐसे नेगेटिव में मत लेना, मतलब कि जिन लोगों ने पढ़ लिया एक दो बार, ठीक है, अब उनको तो पता है, लेकिन जो पढ़ रहे हैं, जिन्होंने अभी पढ़ना स्टार्ट किया है, तो उनको भी हमें बताना पड़ता है, तो वो कभी-कभी चीज़ों को भूल जाते हैं, ठीक है, तो इसीलिए हम जो है वो लिखा देते हैं। कोई बात नहीं है, लेट हो गए, ठीक है, ठीक है, हाँ बने रहो तब है। तो ऐसे tillage इंप्लीमेंट जो प्राइमरी tillage ऑपरेशन में यूज होते हैं वो क्या कहलाते हैं आपके प्राइमरी tillage इंप्लीमेंट्स कहलाते हैं। Is that clear? अब इसमें देखिए आपके आएँगे, हम्म, हम इसको बताते हैं। हम्म, तो इसमें देखिए आपके आएँगे एनिमल ड्रॉन, पशु चलित। तो पशु चलित प्राइमरी tillage इंप्लीमेंट कौन कौन से हैं? तो एक इंडिजीनस प्लाऊ है, देखा होगा सभी लोगों ने इंडिजीनस प्लाऊ, और इसके बाद mould board plough, mould board plough. और इनके जो काम है ये हम आप, आपको बता चुके थे कि mould board plough, animal drawn mould board plough का काम क्या है, इंडिजीनस प्लाऊ का काम क्या है, ये मल्टीपर्पज के पर, पर्पज से यूज होता है, ये पता होगा आप लोगों को, ये हम पढ़ा चुके हैं भैया, ये हमने उस दिन लिखाया था, कल ही या परसों लिखाया था, परसों वाली क्लास में, याद है। और एक तो है ट्रैक्टर ड्रॉन, ट्रैक्टर ड्रॉन। अब देखो ट्रैक्टर ड्रॉन में भी मोल्ड बोर्ड प्लाऊ आ जाएगा, disc plough, mould board plough, plough generally आते हैं, डिस्क प्लाऊ है ना, मोल्ड बोर्ड प्लाऊ आ जाएगा। इसके अलावा, इसके अलावा heavy, heavy duty disc harrow, heavy duty disc harrow, heavy duty disc harrow and sub soil plough, sub soil plough, ये जो है ये आपके प्राइमरी tillage इंप्लीमेंट्स हैं, ये याद रखना, जनरली प्लाऊ याद रखना बस। हाँ हाँ चलिए ओके। हाँ कालीन भैया, अरे वाह <laughs> कालीन भैया भी आ गए भैया, है ना, ठीक है, हम्म ठीक है, हाँ प्लाऊ जनरली आते हैं, ठीक है। चलिए ये हो गया आपका primary tillage complete. Primary tillage में हमने आपको बताया प्राइमरी tillage क्या है, प्राइमरी tillage के ऑब्जेक्टिव क्या है, प्राइमरी tillage कितने प्रकार का होता है, सभी को मैंने अच्छे से समझाया है, और प्राइमरी tillage इंप्लीमेंट्स क्या है ये हमने बता दिया आपको, ठीक है। हाँ हाँ चिजल प्लाऊ भी आ जाएगा, लिखना चाहो तो लिख लो, chisel plough, yes chisel plough, अरे ये तो लिखा ही दिया है, इसको क्या ही लिखना, ये लिखा दिया है मैंने, जो लिखा दिया है उसको दोबारा क्यों लिखना। अब इसके बाद लिख लो सेकेंडरी tillage इंप्लीमेंट, और सॉरी सेकेंडरी tillage, पहले सेकेंडरी tillage तो बता दें। अब देखो सेकेंडरी tillage क्यों करते हैं, सेकेंडरी tillage लिख लो, the tillage operation performed, the tillage operation, tillage operation bracket में, tillage ऑपरेशंस ब्रैकेट में लिख लेना lighter and finer, lighter and finer. अब देखो लाइटर सुन के कुछ लोगों की बत्ती जग गई होगी, है ना, लाइटर सुन के आ, कुछ लोगों की बत्ती जग गई होगी, अरे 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 ये तो वही लाइटर है जिससे हम <laughs> ठीक है, है ना। तो ये वो वाला लाइटर नहीं, लाइटर मतलब हल्की हल्की प्लाइंग करेंगे, फाइनर मतलब आ, थोड़ा सा फाइन कर देते हैं उसको, है ना, हल्की करते हैं, हैवी नहीं करते हैं, ठीक है। हाँ, lighter and finer tillage, tillage operation लिख लो, परफॉर्म ब्रैकेट बंद, perform, performed after primary tillage, primary tillage, primary tillage के बाद एक लाइटर और फाइनर tillage करते हैं या tillage ऑपरेशन करते हैं, किसके लिए, to create, to create proper seed bed, proper tilth, ऐसे लिख लो, proper tilth, proper tilth for, proper tilth for seeding and planting, seeding and planting, for seeding and planting are called secondary tillage, are called secondary tillage. देखो सेकेंडरी tillage क्या है, सेकेंडरी tillage हम करते हैं प्राइमरी tillage के बाद। तो प्राइमरी tillage के बाद जो ऑपरेशन किया जाता है, ऑपरेशन कैसा होता है, वो लाइटर और फाइनर होता है, हल्की जुताई करते हैं हम, हल्की प्लोइंग करते हैं। हाँ समझ में आ रही बात, हल्की प्लोइंग करते हैं किसके लिए, किसके लिए, प्रॉपर टिल्थ के लिए, प्रॉपर टिल्थ मिल जाए हमें जिससे कि आसानी से सोइंग और प्लांटिंग की जा सके। तो यही क्या कहलाती है आपकी सेकेंडरी tillage कहलाती है। तो प्राइमरी tillage में देखो सिंपली हमने क्या किया था, सॉइल को ओपन किया था। प्राइमरी tillage में हमने क्या किया था, सॉइल को ओपन किया था, ठीक। इसके बाद हमने ओपन करके छोड़ दी सॉइल, इसके बाद हमने सेकेंडरी tillage की, तो उसी में थोड़ी सी हल्की कर देंगे, ओपन तो कर ही चुके हैं, सॉइल स्ट्रेंथ तो कमी कर चुके हैं, ठीक है। तो ये क्या कहलाता है आपका सेकेंडरी tillage कहलाता है। अब आपको आइडिया लग गया होगा कि सेकेंडरी tillage एक्चुअली है क्या, बोलो। हम्म, समझ में आ रही है बात?
क्लियर है सभी को? और इसके बाद जो है जैसे ही ये खत्म हो जाएगा, इसके बाद हम इस न्यूट्रिएंट स्टार्ट करेंगे। इसके बाद हम क्या स्टार्ट करेंगे? प्लांट न्यूट्रिएंट यानी सॉइल फर्टिलिटी न्यूट्रिएंट पढ़ाएँगे, मैन्योर मैन्योर पढ़ाएँगे, बायो फर्टिलाइजर पढ़ाएँगे, ये सारी चीज़ें खत्म करेंगे, ठीक है। हम्म। अगर आपको सही से पढ़ना है तो क्लास में आ जाना, और नहीं पढ़ना है तो देखो ज़बरदस्ती तो किसी को पढ़ा नहीं सकते हैं। हम इतना ही कर सकते हैं कि आपको क्लास दे दें, टाइम पे आ जाएं और जो आपको जिस चीज़ की नीड है वो प्रोवाइड कर दें। उसके बाद पढ़ना ना पढ़ना आपका काम है, कितना पढ़ना है, क्यों पढ़ना है, ठीक है, रीज़न क्या है पढ़ने का, ये आपका काम है, ठीक है। और अगर आप इस काम को अच्छे से जानते हो तो फिर कोई दिक्कत ही नहीं है, क्यों? हम्म, क्लियर? हाँ, गुड। इसके बाद लिख लो, नेक्स्ट पॉइंट लिख लो इसमें, the implements used for secondary tillage operation, the implements used for secondary tillage implements, secondary tillage implements are called as secondary tillage implement. देखो सेकेंडरी tillage इंप्लीमेंट्स क्या है, सेकेंडरी tillage में जो इंप्लीमेंट्स यूज होते हैं वो क्या कहलाते हैं, सेकेंडरी tillage इंप्लीमेंट्स कहलाते हैं। इसमें कौन कौन से आएंगे मैं आपको बता देता हूं। Example, for example roller and pulveriser, roller pulveriser, ठीक है। इसके बाद हैरोज, हैरोज सारे हैरोज जो हैं वो इसमें आ जाएंगे। हैरोज जो आप लोगों ने सुना है, रोटरी टिलर, रोटरी, अरे यार रोटरी की स्पेलिंग गलत हो गई, Rotary tiller. इसके अलावा tools for mulching and fallowing, tools for mulching and fallowing, mulching और फैलोइंग में जो टूल्स यूज होते हैं वो सारे। हो भी लिख सकते हो, होज ये भी तो है, नहीं तो होज क्या ही होज मत लिखो, ये लिख लो बस, बस कह सकते हो उनको भी कोई दिक्कत नहीं है। हम्म, ठीक है, गुड। हाँ बाकी देख लेना, इतना बहुत है, इतना इसमें पढ़ लोगे, बाकी इंजीनियरिंग का पार्ट है, ठीक है। हाँ इंजीनियरिंग पर पढ़, पढ़ने को मिलेगा, बाकी आपको इम्प्लीमेंट के बारे में इसमें नहीं पढ़ाएँगे हम, ठीक है, क्योंकि हम इंजीनियरिंग नहीं पढ़ाते हैं, ठीक है। <laughs> बस थोड़ा सा बताना है, बस हल्का हल्का बताना है, है ना, हम्म, हल्का हल्का बताना मेरा काम है। हम्म, समझ में आ रही है बात? हम्म, क्लियर। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम, देखो सेकेंडरी tillage इतना ही पढ़ना है आपको। अगर ऑब्जेक्टिव जानना है, ऑब्जेक्टिव क्या ही जानना, ऑब्जेक्टिव लिखने की जरूरत नहीं है इसकी, ठीक है। ऑब्जेक्टिव आपको पता ही है कि सोइंग के लिए हमें फील्ड को प्रिपेयर करना है, फाइन tillage करनी है, ठीक है। वीड हो तो वीड को रिमूव कर दो, यही हमारे जो मेन जो ऑब्जेक्टिव है सेकेंडरी tillage के, सिंपल है। अब हेडिंग डाल लो। अब देखो हमने tillage जो है प्रिपरेटरी tillage तीन प्रकार की लिखाई थी, याद है आप लोगों को? प्रिपरेटरी tillage तीन प्रकार की लिखाई थी, एक तो थी प्राइमरी, दूसरी थी सेकेंडरी और तीसरी थी lay out of seed bed. बोलो ये थी, भूल मत जाना, ठीक है। ये तीन थी, दो कवर हो चुकी हैं, फर्स्ट एंड सेकंड, बची कौन सी है? Third, lay lay out of seed bed. तो हेडिंग डाल लो, lay out of seed bed, lay out of, lay out of seed bed, है ना, seed bed, lay out of seed bed, ठीक है। तो लिख लो after seed bed preparation, after, समझाते हैं इसको, सीड बेड प्रिपरेशन। देखो सिंपली ऐसे समझ लो, ऐसे समझ लो कि जब हम सीड बेड को तैयार कर लेते हैं सोइंग के लिए, हमने सेकेंडरी tillage कर दी, ठीक है। जब सीड बेड तैयार हो गई, फिर हम क्या है पूरे फील्ड में चैनल्स बनाते हैं, बंड्स बनाते हैं, यही क्या कहलाता है लेआउट। मतलब कि किस किस तरह का हम उसमें लेआउट बना रहे हैं। ए, हमें इरिगेशन चैनल भी बनाने हैं, हमें रिज भी बनानी है, हमें क्या किस फील्ड किस चीज़ की रिक्वायरमेंट है फील्ड में, क्या होना चाहिए, वो सारा आएगा लेआउट ऑफ सीड बेड में। बात समझ में आ रही है? तो the field is the field is laid out Laid out properly for irrigation, properly for irrigation, comma लगा के लिखना है इरिगेशन, हाँ हाँ irrigation, irrigation and sowing, and sowing. ये क्या है? और तुम लोगों को यही नहीं पता कि हमें क्या पढ़ना होता है, सब्जेक्ट में क्या क्या है क्या क्या नहीं है, हम क्या बता दें यार। और प्लांटिंग सीडलिंग, ठीक है। बंडिंग, बंडिंग एक अलग प्रैक्टिस है। हाँ बंडिंग कह सकते हो, बंड, बंडिंग कह सकते हो। अगर आपने फील्ड में बंड बनाई है तो ये भी सेकंड, ये भी आएगा लेआउट में, बिल्कुल ठीक है। हाँ एग्रीकल्चर विद विनय कह रहे हैं सर इसके बाद जो है ये स्टार्ट करिए, टॉपिक ही पढ़ाएँ। और ये क्या है, ये किसका टॉपिक है, ये हम तुमको क्या पैथोलॉजी पढ़ा रहे हैं, हैं? ठीक है, ये क्या कहलाता है, लेआउट ऑफ सीड बेड, ठीक है। ये जो ऑपरेशन है ये क्या होता है, क्रॉप स्पेसिफिक होता है। जो लेआउट ऑफ सीड बेड है ये क्या होता है, क्रॉप स्पेसिफिक। इधर लिख सकते हो the operation, the operations are crop specific, crop specific. जिस क्रॉप की जैसी रिक्वायरमेंट होती है उसी हिसाब से हम ये उसका लेआउट बनाते हैं। सभी क्रॉप का जो लेआउट है वो सी, जो, जब जि-, जितने भी क्रॉप्स हैं, ऐसा नहीं कह सकते हो कि सभी क्रॉप्स का जो लेआउट है वो सेम ही होगा, सेम जै-, एक जैसा होगा। सिंपल है। हाँ, जैसे wheat, soybean, pearl millet, groundnut है, कैस्टर है, इन्हें क्या है कि इन्हें फ्लैट लेवल्ड सीड बेड की ज़रूरत होती है। Flat levelled seed, seed bed हम प्रिपेयर करते हैं, उसके बाद हम उसमें लेआउट बनाते हैं। सिंपल है। तो लेआउट ऑफ सीड बेड क्या होता है ये अब आपको क्लियर हो गया होगा। लेआउट ऑफ सीड बेड क्या होता है, क्लियर? हम्म, क्लियर? हम्म। <laughs> अरे यार ठीक है। तो लेआउट ऑफ सीड बेड क्या है, तो देखो प्राइमरी कंप्लीट हो गया, ये इतना ही पढ़ना है बस, ऐसे ही आएगा, ऐसे ही आएगा, जितना बताते जाएँ उतना करते जाओ, ठीक है। तो प्राइमरी हो गया है, प्राइमरी में तीनों हमने करवा दिए हैं, डीप प्लोइंग, सब सॉइलिंग इंक्लूडिंग, क्या करवाया मैंने, <laughs> ईयर राउंड tillage. सेकेंडरी करवा दिया है, इसके इंप्लीमेंट करवा दिए हैं, समझा दिए क्या होते हैं। इसके बाद लेआउट ऑफ सीड बेड, ठीक है। हम्म। अब इसके बाद हेडिंग डाल लो। अब देखो, अब हमने tillage जो है वो दो प्रकार की बताई थी, याद है आप लोगों को? प्रेपरेटरी tillage, प्रेपरेटरी तुम लोगों को याद दिलाना पड़ता है, ये लिखना नहीं है ना, सब छापते चलो, कुछ चीजें हम बताते हैं after tillage, preparatory tillage and after tillage, ये दो प्रकार की बताई थी। प्रेपरेटरी tillage जो है हमने क्या बताई थी, प्राइमरी में कन्व-, प्राइमरी में डिवाइड की गई है, सेकेंडरी में डिवाइड की गई है।
और layout of seed bed, layout of seed bed. Primary को तीन, deep subsoiling, subsoiling and year round, यही था। ये कंप्लीट हो गया पार्ट एक। अब हम बात करेंगे आफ्टर tillage की। क्लियर? हम्म। आ, सर अर्जुन पेड क्लास ऑफ है क्या? हाँ बिल्कुल है, चौबीस से स्टार्ट होगी वो, यानी कल से, कल से स्टार्ट होगी, ठीक है, कल से स्टार्ट होगी वो। ओके, कल से स्टार्ट होगी मालिक, कल से स्टार्ट कर देंगे, काहे परेशान हो। ओके, हम्म, ठीक, गुड। इसके बाद लिख लो, ये क्या बताया मैंने, कहाँ गया वो, अच्छा ठीक है <laughs> कहाँ गया। इसके बाद लिख लो आफ्टर tillage. आफ्टर tillage है क्या हम बताते हैं आपको। तो एक ए बी लिखाया था, ये बी करके कल लिख लो। आफ्टर tillage, आफ्टर tillage क्या है लिख लो, the operation, the tillage operation that are carried out, the tillage operation that are carried out, carried out in the standing crop, in the standing crop, in the standing crop are called after tillage. After tillage. After tillage क्या है? आ, वो ऑपरेशन, वो ऑपरेशन जो स्टैंडिंग क्रॉप में किया जाता है, है ना, यानी सोइंग के बाद। हमने पहले भी बताया था कि ऐसे ऑपरेशन जो सोइंग के बाद किए जाते हैं, जब हम सोइंग कर देते हैं उसके बाद जो ऑपरेशन हम फील्ड में करेंगे वो आपके क्या कहलाते हैं, आफ्टर tillage कहलाते हैं, आफ्टर कल्टीवेशन कह सकते हो। बात समझ में आ रही है? तो ये है। तो आफ्टर tillage क्या है या आफ्टर कल्टीवेशन, ऐसे भी लिख सकते हो आफ्टर कल्टीवेशन, आफ्टर नहीं तो फिर कंफ्यूज हो जाओ आप लोग, एक ही बात है, है ना, आफ्टर कल्टीवेशन। ओके, है ना, यहां पर भी लिख सकते हो और आफ्टर कल्टीवेशन, ठीक है, आफ्टर कल्टीवेशन, सिंपल है। तो ये है, इसमें जैसे पहला लिख लो, पहला लिख लो, आ, ड्रिलिंग और साइड ड्रेसिंग ऑफ फर्टिलाइजर, पहला ड्रिलिंग और साइड ड्रेसिंग ऑफ फर्टिलाइजर। अब इसका मतलब क्या है हम समझाते हैं। ऑफ फर्टिलाइजर ये भी किसमें आएगा, आफ्टर tillage में आएगा। देखो ये क्या होता है, जैसे हमने किसी क्रॉप की सोइंग की, सपोज दैट हमने इस रो में क्रॉप की सोइंग की है, ठीक। अब इस रो में क्रॉप की सोइंग की है तो मान लो अब, अब हमें इसमें फर्टिलाइजर अप्लाई करना है तो हम ड्रिलिंग कर सकते हैं फर्टिलाइजर की इसी पर्टिकुलर रो में, या हमने क्या किया साइड ड्रेसिंग कर दी फर्टिलाइजर की, है ना, पॉइंट प्लेसमेंट कर दिया या बैंड प्लेसमेंट कर दिया। तो ये किसके अंतर्गत आएगा, आफ्टर tillage, क्योंकि हमने जब सोइंग कर दिया उसके बाद ही तो कर रहे हैं, स्टैंडिंग क्रॉप में ही तो ये ऑपरेशन कर रहे हैं, तो ये किसके अंतर्गत आएगा, आफ्टर कल्टीवेशन के अंतर्गत आएगा। क्या आएगा, after cultivation. Is that clear? इसके बाद जैसे आप लोगों ने एक और सुना होगा अर्थिंग, अर्थिंग सुना है, अर्थिंग सुना होगा, बहुत ही फेमस है अर्थिंग, अर्थिंग अप या अर्थिंग अप कह सकते हो इसको, अर्थिंग अप, ठीक है। तो देखिए अर्थिंग अप जनरली की जा, किया जाता है किसमें, देखो आ, करते हैं ग्राउंडनट में करते हैं, ग्राउंडनट में करते हैं, ठीक है। और इसके अलावा शुगर केन में किया जाता है, पोटैटो में किया जाता है, इन सभी में किया जाता है, यस और नो, ठीक है, इन सभी में किया जाता है। तो जैसे शुगर केन में क्या करते हैं, शुगर केन में क्यों करते हैं, कोई बताएगा हमें? शुगर केन में अर्थिंग अप क्यों किया जाता है, शुगर केन में अर्थिंग अप क्यों किया जाता है बताओ। तो जैसे शुगर केन में क्यों करते हैं, क्योंकि शुगर केन में लॉजिंग की प्रॉब्लम होती है, जैसे ही रेनफॉल होती है या बहुत तेज हवा चलती है, इससे क्या होता है जो क्रॉप है हमारी लॉज कर जाती है, गिर जाती है। तो एक्स्ट्रा सपोर्ट प्रोवाइड करने के लिए हम क्या करते हैं, मिट्टी को चढ़ा देते हैं। तो इसे लिख सकते हो to provide extra support against lodging, to provide, to provide extra support, to provide extra support against lodging. Lodging के अगेंस्ट क्या है, क्रॉप को हम एक्स्ट्रा सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं, यही क्या कहलाता है आपका अर्थिंग अप कहलाता है। तो मेन पर्पस जो है शुगर केन में अर्थिंग अप करने का यही है। हाँ, लॉजिंग प्रिवेंशन के लिए, बिल्कुल बहुत सही, ठीक है। हाँ, हम्म, इसके बाद अगर हम कहें कि पोटैटो में क्यों करते हैं, बताओ पोटैटो में क्यों करते हैं, बताओ।
लिख लो, to provide, to provide more soil volume, more soil volume, more soil volume for better growth of tuber, for better growth of tuber. Tuber की बेटर ग्रोथ के लिए हम क्या करते हैं, सॉइल, सॉइल को चढ़ा देते हैं। कहाँ पर, रिज पे। देखा होगा, अ, पोटैटो जो है एक मॉडिफाइड स्टेम है, आपको पता है मॉडिफाइड स्टेम। अब ये मॉडिफाइड स्टेम है, इसका मतलब ये है कि अगर, अगर ये धूप या सनलाइट के कांटेक्ट में आ जाएगा, सिस्टम है तो फोटोसिंथेसिस करेगा, तो जैसे ये सनलाइट के कांटेक्ट में आता है वैसे ही क्या होने लगती है, इसमें फोटोसिंथेसिस होने लगती है और सोलेनिन का फॉर्मेशन हो जाता है। और सोलेनिन एक टॉक्सिक सब्सटेंस है, सब्सटेंस है, बोलो सोलेनिन टॉक्सिक सब्सटेंस है, ठीक है। और इसकी परमिसिबल लिमिट क्या है, up to 20 milligram पर 100 ग्राम ऑफ पोटैटो, ठीक है। यानी इतने तक तो परमिसिबल है, 20 खा सकते हो, इससे कम, कम तक, इससे ऊपर होगा तो क्या हो सकता है, आपकी डेथ भी हो सकती है, आप निपट भी सकते हो। बात समझ में आ रही है? हाँ, नहीं फिर बाद में कहो कि सर हम है हुआ करते हैं, नहीं नहीं हुआ करते नहीं, अब हुआ करते थे आप, ठीक है, या हुआ करते थे हो गए सर। तो, अ, सोलेनिन कंटेंट बढ़ जाता है, तो इसीलिए प्रॉपर ट्यूबर का फॉर्मेशन हो सके और क्वालिटी ट्यूबर की खराब ना हो, इसीलिए हम करते हैं, ठीक है। इसके बाद आप जैसे अब ग्राउंडनट में क्यों करते हैं, अब ग्राउंडनट में भी जरूरी है, ग्राउंडनट में पॉड का डेवलपमेंट प्रॉपर हो, टू डेवलप, अ, है ना, proper development of pod. Groundnut में इसलिए करते हैं कि प्रो-, अ, प्रॉपरली डेवलप हो जाए, proper development of pod, development of pod और pegging, uh, pod and proper penetration of pegging, या प्रॉपर पैगिंग, ऐसे लिख लो, proper pegging, proper pegging, proper pegging के लिए और, अ, पॉड के प्रॉपर डेवलपमेंट के लिए हम क्या करते हैं, ग्राउंड में, ग्राउंड नट में भी अर्थिंग अप करते हैं। तो ये भी किसके अंतर्गत आएगा आपका, ये भी आएगा आफ्टर कल्टीवेशन। किसके अंतर्गत, आफ्टर कल्टीवेशन। बहुत ही सिंपल है। हम्म, ठीक है, तो ये अब आपको समझ में आ गया होगा। हम्म, हाँ, बहुत बढ़िया, गुड। हाँ, पोटैटो में करते हैं 40 से 45 दिन बाद, बिल्कुल। और ग्राउंडनट में कब करते हैं, ग्राउंडनट में भी सेम ही टाइम है, 40 से 50 के दिन के रेंज में करते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट, uh, इंटरकल्चर ऑपरेशन या इंटरकल्चर, इंटरकल्चर नेक्स्ट, ये, uh, सेकंड अर्थिंग अप था, uh, नेक्स्ट लिख लो इंटरकल्चर।
इंटरकल्चर। इंटरकल्चर क्या होता है, विद, किसके हेल्प से करते हैं, तो लिख लो with the help of खुरपी एंड हैंड हो, with the help of, with the help of खुरपी एंड हैंड हो। खुरपी और हैंड हो के मदद से इंटरकल्चर ऑपरेशन करते हैं या वीडिंग करते हैं, सिंपल सी बात है, ठीक है, है ना। हाँ, समझ में आ रही है बात। इसके बाद लिख लो, हम्म हम्म खुरपी और हैंड हो की मदद से। पैगिंग टेक थोड़ी ए, रुक जाओ, ए, हम पहले इंटरकल्टीवेशन बता दें फिर पैगिंग बता देंगे, ठीक है। हमें एक बार फिर से याद दिला देना, ये पैगिंग बता दें, वो सॉरी ये बता दें इंटरकल्टीवेशन, ठीक है, नहीं तो वो छूट जाएगा फिर। इंटरकल्टीवेशन नेक्स्ट, इंटरकल्टीवेशन ये किसकी मदद से करते हैं, आ, तो आप लोग लिख सकते हो with the help of desi plough cultivator and wheel hoe, with the help of, help of cultivator, desi plough, desi plough and wheel hoe, ऐसा हो जिसमें व्हील पाए जाते हैं, in the, in wider row crop, wider row crop, wider row crop, wider row crop का मतलब समझ रहे हो, जिनमें रो टू रो स्पेसिंग ज़्यादा होती है, उसमें क्या करते हैं, कल्टीवेटर के द्वारा, देसी प्लाऊ के द्वारा या व्हील हो के द्वारा हम इंटरकल्चर ऑपरेशन करते हैं या इंटरकल्टीवेशन करते हैं। बात समझ में आ रही है, इंटरकल्टीवेशन करते हैं। फॉर एग्जाम्पल एक आध हम वीडर के नाम भी बता देते हैं, एक आध वीडर के नाम भी बता देते हैं, जैसे स्टार वीडर। अब स्टार वीडर पूछा जाता है किस किस में यूज़ किया जाता है, तो याद रखना स्टार वीडर का यूज़ किया जाता है वीडिंग के लिए, किस किस में, ग्राउंडनट में यूज़ करते हैं। इसके बाद फॉक्सटेल मिलेट में यूज़ करते हैं, फॉक्सटेल मिलेट, फॉक्सटेल मिलेट इसमें यूज़ करते हैं। इसके बाद और भी है Japanese rotary weeder, Japanese rotary weeder, ठीक है। अब इसका देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जापानीज रोटरी वीडर का कभी-कभी वो पूछ लिया जाता है काम, मतलब किस पर्पज से यूज किया जाता है। तो देखो इसका यूज हम वीडिंग के लिए भी करते हैं, weeding and incorporation of, incorporation of, incorporation of fertiliser in, of fertiliser, of fertiliser in transplanted, ऐसे लिख लो, in line sowing lowland rice, line sowing lowland rice, ऐसे लिखो, लो लैंड राइस। ये पूछे जाते हैं, ये क्वेश्चन, ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं लो लैंड राइस। जैसे कभी-कभी, अ, एग्जाम में क्वेश्चन ये आ जाता है कि भाई ये बताओ, अ, कि rotary weeder, Japanese rotary weeder का काम क्या है, वीडर है, यहाँ पर वीडर कर लेना, वीडर, ठीक है। तो इसका काम क्या है, तो हमारे दिमाग में सिर्फ एक ही होता है कि वीडर है तो वीडिंग करता होगा, नहीं, इसका यूज फर्टिलाइजर को सॉइल में इनकॉर्पोरेट करने के लिए भी किया जाता है, फर्टिलाइजर को सॉइल में मिक्स करने के लिए भी किया जाता है। सिंपल है, क्लियर है। तो ये एक दो वीडर हमने, जैसे स्टार वीडर, ये भी इंपॉर्टेंट है, स्टार वीडर ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, जापानीज रोटरी वीडर, ठीक है, और ये याद रखना आप लोग। तो ये आपका कंप्लीट हो गया है प्रिपरेटरी एंड, uh, आफ्टर कल्टीवेशन। अब हम जो है अगली क्लास पे आपको tillage सिस्टम बताएंगे, है ना। तब तक के लिए पैगिंग और बता देते हैं। अब जिसके भी डाउट हो आप लोग शेयर कर सकते हो, अभी ये खत्म नहीं हुआ है, अभी मेन अभी मेन पॉइंट बाकी है, मेन चीज बाकी है, क्योंकि जो हमारा मेन मकसद है उसको पढ़ाने का वो है moisture conservation. Moisture conservation, cost of cultivation को कम करना। अब हम बताएंगे कि क्या अब एडवांटेज होंगे, क्या डिसएडवांटेज होंगे, एक्सेसिव tillage करने से ऑर्गेनिक मैटर कैसे कम होता है। जाना नहीं है अभी, तुम लोग तो भागने लगे भाई, अभी खत्म नहीं हुआ है, क्लास खत्म नहीं हुई। जब तक हम धन्यवाद ना बोल दें, जब तक हम ये ना कह दें कि ये कोर्स है, ठीक है, तब तक क्लास खत्म नहीं है। पहली बात सुन लो, ठीक है। हाँ, तो मैंने क्या बताया कि अभी मेन चीज बाकी है, जो हमारे, अ, चैप्टर पढ़ाने का ये मेन पर्पज है, वो है moisture conservation in dry lands. कैसे मॉइस्चर कंजर्व होगा, अब हम कैसे कॉस्ट ऑफ कल्टीवेशन कम करेंगे, या एक्सेसिव tillage करने से कैसे ऑर्गेनिक मैटर कम हो जाता है, कैसे वीड प्रॉब्लम कम हो जाती है, ये हमारा पढ़ाने का मेन उद्देश्य है इसको, ठीक है। तो अभी तो मेन बाकी है। हम्म, तो जैसे कि अभी एक भाई साहब ने कहा कि सर पैगिंग क्या है, व्हाट इज पैगिंग। तो पैगिंग क्या होता है, formation of peg, formation of peg in groundnut, ग्राउंडनट में पैग का फॉर्मेशन ही क्या कहलाता है? पैगिंग कहलाता है। और ये जनरली जो स्टेज है ये आपकी आ जाती है 40, 45, 50 डेज बाद सोइंग के, यानी पैग का फॉर्मेशन होने लगता है। अब ये जो पैग है ये क्या है? ये एक गाइनोफोर होता है, एक रूट होती है एक तरह की, गाइनोफोर रूट होती है एक तरह की, ठीक है, जो कि कैसा होता है? पॉजिटिव जियोट्रॉपिज्म होता है। कैसा होता है? पॉजिटिव जियोट्रॉपिज्म। देखो जियोट्रॉपिज्म का मतलब क्या है? ऐसे, ऐसे, ऐसा ऑर्गन जिसकी ग्रोथ ग्रेविटी की तरफ होती है। ग्रेविटी का मतलब है सॉइल में डार्कनेस की तरफ होती है, तो ये इसकी डार्कनेस की तरफ ग्रोथ होती है तो पॉजिटिव जियोट्रॉपिज्म। अगर इसकी सनलाइट की तरफ ग्रोथ होती या रेडिएशन की तरफ होती या सन की तरफ होती तो हम इसे कह देते हैं नेगेटिव जियोट्रॉपिज्म, इसे नेगेटिव फोटोट्रॉपिज्म कह सकते हो। तो ये एक गाइनोफोर होता है पैग, ठीक, और जो कि होता है पॉजिटिव जियोट्रॉपिज्म, जो कि जिसकी ग्रोथ नीचे की तरफ होती है, और पैग के माध्यम से ही क्या है, पॉड का फॉर्मेशन होता है। कैसा? इसी के माध्यम से पॉड बनते हैं। तभी आप लोगों ने देखा होगा, एक चीज और समझ लो, तभी आप लोगों ने देखा होगा कि ग्राउंडनट को हमेशा, ग्राउंडनट को हमेशा हम लाइट टेक्सचर्ड सॉइल में ग्रो करते हैं। लाइट टेक्सचर्ड सॉइल याद है सभी को पता है लाइट टेक्सचर्ड सॉइल क्या है? लाइट टेक्सचर्ड सॉइल या लाइट सॉइल में ग्रो करते हैं, specially sandy loam soil, sandy loam soil, जिससे कि पैगिंग प्रॉपर हो सके। पहला हमारा मेन उद्देश्य यही है लाइट सॉइल में ग्रो करने का कि भाई पैगिंग जो है वो प्रॉपर हो सके। अगर प्रॉपरली पैगिंग नहीं हुई है, प्रॉपरली पैगिंग नहीं हुई है तो पॉड का फॉर्मेशन प्रॉपरली नहीं होगा और फाइनली यील्ड जो है वो घट जाएगी। तो इसीलिए सैंडी लोम बेस्ट मानी जाती है, लाइट जो है वो सही मानी जाती है। हैवी सॉइल में हम ग्रो नहीं करते हैं। अगर हम करेंगे, अगर हम करते हैं तो देखो, एक तो अगर सॉइल ड्राई हो गई, ड्राई हो गई तो सिंपल सी बात है ये हार्ड हो जाएगी, हो जाएगी। तो जब ये सॉइल हार्ड हो जाएगी तो पैग पेनिट्रेट नहीं कर पाएँगे सॉइल में, पैग पेनिट्रेट नहीं कर पाएँगे तो पैगिंग प्रॉपरली नहीं हो पाएगी, जिसकी वजह से पॉड का डेवलपमेंट प्रॉपरली नहीं होगा। दूसरी बात, एक तो इसमें प्रॉब्लम आएगी, दूसरी प्रॉब्लम आएगी जब हम इसको हार्वेस्ट करेंगे, ग्राउंडनट को हार्वेस्ट करेंगे तो ये जो सॉइल है ये चिपकी रहेगी आपके पॉड से, जो आप मूंगफली खाते हो उससे चिपकी रहेगी, स्टिक हो जाएगी, ठीक है। तो फिर क्या होगा, तब भी प्रॉब्लम होगी, यानी हार्वेस्टिंग के समय भी प्रॉब्लम होती है। तो इसीलिए हैवी सॉइल जो है वो बेस्ट नहीं मानी जाती है, हैवी सॉइल जो है वो बेस्ट नहीं मानी जाती है ग्राउंडनट कल्टीवेशन के लिए। बात समझ में आ गई हम क्या कह रहे हैं? तो एक चीज और पूछी जाती है कि बताइए ग्राउंडनट की ऐसी कौन सी स्टेज है जिस पर हम इंटरकल्चर ऑपरेशन अवॉइड करते हैं, दैट इज पैगिंग। इस पे कोई भी इंटरकल्चर ऑपरेशन नहीं करते हैं, याद रखना, नहीं तो पैग डिस्टर्ब हो जाएँगे इंटरकल्चर ऑपरेशंस।
नहीं तो क्या होगा, पैग डिस्टर्ब हो जाएँगे और प्रॉपरली, प्रॉपर पैगिंग नहीं हो पाएगी, जिससे कि पॉड का डेवलपमेंट नहीं होगा। बात समझ में आ रही है? ठीक है, ये है। अब किसी का अगर कोई डाउट हो, अभी तक जो हमने पढ़ाया है आपको समझ में नहीं आया है, तो आप मेरे से पूछ सकते हो कि सर क्या है, तो मैं उसको बता देता हूं। बताओ भाई। हम्म, क्लियर है आप? अब बताओ, जिस जिस स्टूडेंट ने ये पूछा था, हाँ, उसको समझ में आया कि नहीं? उसको समझ में आना चाहिए, ठीक है, डन। अब बताओ किसी और का कोई डाउट है? हम्म, इंप्लीमेंट की फील्ड कैपेसिटी मतलब 11 बजे से मैराथन शुरू होगी। सर स्लोपी एरिया में कौन सी tillage करते हैं? देखो पहली बात तो आ, ये हम आपको थोड़ा अभी रुक जाओ, tillage सिस्टम जब हम बताएंगे तो बताएंगे। जनरली देखो हम क्या करते हैं, जब हिली एरियाज की बात आती है तो वहां पर हम हमेशा स्लोप के अगेंस्ट करते हैं tillage, स्लोप के अगेंस्ट करते हैं, ठीक है, और लाइट tillage करते हैं, लाइट, ठीक है। हम्म, अगर उस तरह का कोई क्वेश्चन है, ठीक है, ऑप्शन है तो उसको बताओ, फिर मैं उसको समझाता हूँ, बाकी अभी बाकी है, ठीक है। हम्म, एक स्ट्रिप tillage भी, स्ट्राइप tillage भी होती है, ये हम बताएंगे आपको आगे, tillage सिस्टम में आएगा ये, ये जो है tillage सिस्टम में आएगा। क्लियर? हम्म, अब बताओ किसी का और कोई सवाल? लॉगिंग में यस पढ़ाएंगे, ये पढ़ाएंगे पढ़ाएंगे पढ़ाएंगे, ये पढ़ाएंगे हम, न्यूट्रिएंट से रिलेटेड जितनी भी चीज़ें हैं वो सारी पढ़ाएंगे, ठीक है। इसमें बहुत डिटेल में होने वाला है न्यूट्रिएंट, ऐसा तुमने अपने जीवन में नहीं पढ़ा होगा, मेरे से भी नहीं पढ़ा होगा, मेरे से भी नहीं पढ़ा होगा, मैं बता रहा हूँ। मैंने अगर आपको पढ़ाया है तो इस क्लास में उससे भी ज़्यादा होगा, ठीक है। मतलब कि एक एक नस खोल देंगे हम न्यूट्रिएंट की, ठीक। और ऐसा नहीं कि तुमको रट्टा लगाना पड़ेगा, बहुत मेहनत नहीं, बस क्लास कर लो, खत्म कहानी। आपको आ, घर जाके ज़्यादा रिवीजन भी नहीं करना है, ठीक है। हम्म, चलिए ओके, हाँ बिल्कुल बाकी है, अभी खत्म नहीं हुआ है ये टॉपिक, टॉपिक फिनिश नहीं हुआ है, मैं बता दे रहा हूँ। अब देखिए कल भी आना है, आ, कल नहीं परसों आना है आपको, और मैराथन भी 11 बजे से है। बाकी मैं बता देता हूँ, इस समय 80% डिस्काउंट और डबल वैलिडिटी चल रही है, आप लोग किसी भी कोर्स में एनरोल करना चाहो तो कर सकते हो, ठीक है। वो कैसे करोगे, जैसे ibps afo का अगर आपको क्रैश कोर्स लेना है, ठीक है, तो सिंपली अड्डा 247 सर्च करो गूगल पे, सर्च करने के बाद फर्स्ट वेबसाइट पे क्लिक करो, देन ऑल कोर्सेज में जाना है, ऑल कोर्सेज में जाओगे, एग्रीकल्चर सेलेक्ट करना है और यहाँ पर ibps afo दिया होगा। ibps afo पे जाने के बाद यहाँ पर ibps afo का क्रैश कोर्स दिया है मेंस का, जिसमें सारी फैकल्टी आपको पढ़ाने वाली है। इसमें सिर्फ और सिर्फ रिवीजन होगा। सिंपली इनरोल करने के लिए डिस्काउंट कोड यूज करें Y eight two six A, maximum discount मिल जाएगा। चौदह सौ निन्यानवे का ये बैच आपको मिल जाएगा। तो जाइए इनरोल करिए और रिवीजन को करिए स्टार्ट, ठीक है। डिस्काउंट कोड ये है Y eight two six A, ठीक है। बस आज के लिए इतना काफ़ी है। कमेंट करके ज़रूर बताएं ये आपको क्लास कैसी लगी, ठीक है। हाँ, समझ में आया कि नहीं आया ये कमेंट में ज़रूर बताना है, क्योंकि जब तक कमेंट नहीं करोगे तब तक हमें पता नहीं चलेगा। और थोड़ा सा इंटरेस्ट दिखाओ आप लोग क्लास के लिए, ठीक है। आ, आपको अगर मैं फिर वही कहूँगा, ठीक है। हम्म, चलिए ओके, थैंक यू, मिलते हैं फिर मैराथन में। बारह बजे भी है अर्जुन, अर्जुन में भी आना हो तो आ जाना, आ ही जाना, आना हो तो क्या, क्या मतलब है, ठीक है, ओके।